भाई बहुत ज्यादा बकवास हो चुकी है Atlee और salman khan की film को लेकर। रोज देखो कुछ ना कुछ होता है और ये फिल्म भी हो जाएगी बंद, समझ रहे हो कि नहीं? जितनी ज्यादा चीजें सोशल मीडिया पर चल रही हैं Atlee की फिल्म को लेकर, रोज पर डे कंटिन्यू अपडेट चल रहा है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सारे भाइयों को सलाम, मैं हूं आपका दोस्त Ashu Smooth Khan। आपको पता है कि इस वक्त एक ही न्यूज है salman khan को लेकर, वो है Atlee को लेकर। उसका बीजीएम कौन दे रहा है, उसमें एक्टर कौन होने वाला है, वो कब प्री प्रोडक्शन जा रही है, उसका टीजर कब आने वाला है, वो फिल्म कब रिलीज होने वाली है, हर एक चीज हो रही है सिवाय एक चीज को छोड़कर कि उसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हो पा रहा है। वो कहा जा रहा है कि बहुत जल्द होगा या फिर बिग बॉस स्टार्ट होने वाला 6 अक्टूबर को होगा, नहीं तो salman khan का बर्थडे को होगा। बहरहाल कहने का मतलब यह था कि नजर इतनी बुरी चीज है ना। आपको पता है the Bull का मुहूर्त शॉर्ट भी हो गया महबूब स्टूडियो में, आपको पता होगा। बड़ी जोर शोर से था कि इस फिल्म में सलमान भाई ये बन रहे हैं और ऐसा है, धर्मा प्रोडक्शन फिल्म बन रही है, विष्णुवर्धन है, उसमें ये कास्ट जोड़ी जा रही है, त्रिशा का नाम आ रहा था, फला एक्ट्रेस का नाम आ रहा था, सब कुछ होने वाला है, बहुत जल्दी अपडेट आने वाली है, सब कुछ पिक आने वाली है, उसका फर्स्ट लुक आने वाला, सब कुछ the Bull का आ गया। हुआ क्या, बंद हो गई। मतलब अभी उसके बारे में कोई नॉलेज आएगी फिल्म, लेकिन अभी के लिए तो वो बंद है। वो अब वो कब आएगी वो सलमान भाई जानते हैं। बहरहाल वही कुछ चल रहा है Atlee के साथ। उस टाइम जो था यही चल रहा था Bull के साथ भी, 24 घंटा the Bull के बारे में कोई अपडेट, हर चैनल वाले ट्विटर पे कुछ ना कुछ बोले जा रहे थे, ये हो रहा है, वो हो रहा है, ऐसा हो रहा है, अब आ रहा है, तब आ रहा है, सब कुछ आ रहा है। और वही सेम चीजें हो रही है Atlee के साथ। इसका बीजीएम होने वाला है, ये एक्टर था पहले Bollywood का था, रणवीर सिंह थे तो फला थे, फिर उसके बाद कमल हसन, रजनीकांत, फिर कमल हसन, फिर रजनीकांत, ये सब चीजें कंटिन्यू चल रही हैं, लेकिन अपडेट जो ऑफिशियली है वो दूर दूर तक पता नहीं है। कि मैं थक गया और salman khan के फैंस भी इतना परेशान इस चीज को लेकर, भाई हो क्या रहा है। अब जैसे सुनने में आ रहा है प्री प्रोडक्शन अक्टूबर में स्टार्ट होगा, ये 110 टका कंफर्म है कि इसका प्री प्रोडक्शन स्टार्ट होने वाला है। ये भी कंफर्म है कि जनवरी के लास्ट तक आपको इसका फर्स्ट झलक देखने को मिल जाए। अक्टूबर यही फर्स्ट वीक में सलमान भाई बेबी जॉन के ये भी कंफर्म बताया जा रहा है। अब हो तो पता चले कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, समझ रहे हो? क्योंकि रोज कुछ ना कुछ हर किसी का जो मन करता है कुछ ना कुछ अपडेट दे ही देता है, बाद में बोलता है ऐसे नहीं ये हो गया, वो नहीं वो हो गया। तो सारी नजर बड़ी तेज लगती है सलमान। और बहुत लोगों की बेचैनी थी यार the Bull को लेकर, आखिर सारे लोगों को कुछ सुकून मिला कि वो फिल्म बंद हो गई। बंद नहीं हुई है बेटा, वो आएगी, थोड़ी देर के लिए पोस्टपोन हुई है, आएगी जरूर। वैसे लोग अब इस पे नजर लगा के बैठे हुए हैं Atlee को लेकर, लेकिन ये फिल्म आई हम उम्मीद करते हैं, बट उससे पहले इसके बारे में बात करना बकवास है जब तक इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट ना हो जाए भाई।